So hello friends, कैसे हैं आप सब। Welcome to my new video. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने PUBG को ऑफिशियली इंडिया में बैन कर दिया था। बट गाइस, आप ये भी जानते हैं कि विद इन 2 डेज़ में उन्होंने न्यू गेम की अनाउंसमेंट कर दी जिसका नाम है फौजी, और फौजी फुल्ली इंडियन गेम होने वाला है। ठीक है गाइस, बट गाइस एक न्यूज़ और वायरल हो रही है और बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में चल रही है कि क्या PUBG unban होगा या नहीं होगा, और अगर होता है तो प्ले स्टोर पर कितने दिनों में आ जाएगा। इस न्यूज़ में कितनी सच्चाई है और कितनी नहीं, आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। आज की वीडियो पूरी तरह से इसी टॉपिक के ऊपर होने वाली है। तो चलिए हमारी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम भी जान लीजिए। मेरा नाम है रौनक और आप देख रहे हैं आपका favourite channel the helping point. और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए हमारी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि PUBG एक साउथ कोरियन गेम है। मतलब जो PUBG को बनाने वाली जो कंपनी है वो साउथ कोरियन कंपनी है और उस कंपनी का नाम है ब्लू होल। ठीक है गाइस, तो कुछ दिन पहले PUBG corporation ने अपने मैसेज या ईमेल में ये बताया है कि वो लोग tencent गेम के साथ अपनी कोई भी पार्टनरशिप अब नहीं रखेंगे। मैं आपको बता दूं गाइस, tencent कंपनी एक चाइनीज़ कंपनी है जो PUBG को हैंडल किया करती थी और उसका 10% पार्टनरशिप था ब्लू होल कंपनी के साथ, जो अब नहीं रहेगा। तो इसके चलते ही ये न्यूज़ आई है कि PUBG अब इंडिया में भी अनबैन होगा, क्योंकि गाइस tencent कंपनी के चलते ही PUBG इंडिया में बैन हुआ था, क्योंकि वो एक चाइनीज़ कंपनी थी। बट अगर वो कंपनी ही नहीं रहेगी तो फिर गेम का अनबैन होना कंपलसरी है। ठीक है गाइस, और गाइस मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि जब कोई गेम या ऐप बैन होता है तो ये मान के चलिए कि उससे हाफ एन आवर या 1 मंथ तो लगता ही है वापस आने में। ठीक है गाइस, क्योंकि एक प्रोसेस होता है और वो प्रोसेस कितना लंबा चलेगा वो हमें नहीं पता, क्योंकि ये पार्टनरशिप कब ख़त्म होगी इसके बारे में अभी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई है। और जब अनबैन होता भी है आपका गेम तो उसे हमारी गवर्नमेंट रिव्यू करेगी, वो रिव्यू में कितना टाइम लगता है ये भी हमें नहीं पता। बट गाइस ये न्यूज़ कंफर्म है कि आपका गेम PUBG वापस आएगा और ज़रूर आएगा और बहुत ही जल्द आपको गूगल प्ले स्टोर पर देखने को मिलेगा। तो गाइस ये थी वो न्यूज़ जो बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड कर रही थी। ठीक है गाइस, तो ये थी हमारी वीडियो। ठीक है गाइस, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो यार लाइक ज़रूर कर देना, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। और आप मुझे कमेंट में अपना कोई भी डाउट बता सकते हैं, आपको इस न्यूज़ से रिलेटेड अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, या फिर मुझे Instagram पर DM भी कर सकते हैं। मैंने अपनी Instagram ID description में नीचे मेंशन कर दी है। ठीक है गाइस, तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much guys, bye, take care.